प्रदेश युवा कांग्रेस के सचिव अभिषेक राणा ने सांसद अनुराग ठाकुर पर तीखा हमला बोला है। कालका से परमाणु रेल लाइन के मुद्दे पर छिड़ी जुबानी जंग मेंअभिषेक राणा ने दो टूक शब्दों में कहा कि कांग्रेस पार्टी को सांसद से सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है, अपितु सांसद अनुराग ठाकुर स्वयं तथ्यों को हमेशा छुपाने की फिराक में रहते हैं। साथ ही अनुराग ठाकुर ने झूठ बोलने में डिग्री हासिल की है और अक्सर झूठ बोलकर ही जनता को गुमराह कर रहे हैं। युवा प्रदेश कांग्रेस सचिव अभिषेक राणा ने कहा कि विकास को लेकर कौन सच बोल रहा है, इसके लिए सांसद को सर्टिफिकेट देने की जरूरत नहीं है। उन्होंने आरोप लगाया है कि झूठ बोलने में सांसद अनुराग ठाकुर ने डिग्री हासिल की है और सुप्रीम कोर्ट को गलत हलफनामा दिया था। राणा ने सवाल पूछते हुए कहा कि छात्रवृत्ति योजना में अव्वल छात्रों को हवाई यात्रा के सपने दिखा रहे थे, लेकिन अभी तक किसी को भी हवाई यात्रा नहीं करवाई गई है। आपको बता दें कि कांग्रेस युवा प्रदेश सचिव अभिषेक राणा ने कालका से परमाणु रेल लाइन को लेकर पूर्व में धूमल सरकार पर निशाना साधा था, जिस पर सांसद अनुराग ठाकुर ने पलटवार करते हुए अभिषेक राणा को जानकारी के अभाव की बात कही थी तो पढ़ाई में कच्चा होना बताया था, जिस पर अब युवा कांग्रेस ने भी पलटवार की राजनीति शुरू कर दी है।
भारतीय जनता पार्टी से कांग्रेस पार्टी को सर्टिफिकेट लेने की ज़रूरत नहीं है कि कौन सच बोलता है, प्रमाण के साथ बोलता है। भारतीय जनता पार्टी वही पार्टी है जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष ने यही कहा था कि जो उनके प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने जो भी घोषणाएँ की वो जुमला है। और जहाँ तक हमारे सांसद महोदय राहुल गांधी जी की बात कर रहे हैं तो पूरे देश जानता है, पूरा संसदीय क्षेत्र जानता है कि अगर झूठ बोलने में डिग्री हासिल करी है तो माननीय सम्माननीय सांसद जी ने करी है, जिसके लिए उन्हें सुप्रीम कोर्ट से माफ़ी भी मांगनी पड़ी और एफिडेविट दिया कि मुझसे गलती हुई है, मैं उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। रही बात सांसद जी की, तो मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे सांसद महोदय उस विद्यार्थी की तरह व्यवहार कर रहे हैं जिससे परीक्षा में सवाल कुछ और किया जाता है और जवाब कुछ और देते हैं। हम तो सिर्फ ये सवाल पूछ रहे हैं सांसद महोदय से, सीधा सीधा सवाल ये है कि परमाणु में जब पूर्व मुख्यमंत्री माननीय सम्माननीय धूमल साहब ने वहाँ पे शिलान्यास किया रेल ब्रिज गॉज का, वहाँ पर 30 करोड़ की लागत से वो गॉज बनना था पूरा का पूरा, तो उसका क्या बना? 20 साल होने को आ रहे हैं। सांसद महोदय की सरकार थी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, 2012 में बंगाणा सुरंग का जो वहाँ पर शिलान्यास हुआ, उसका क्या हुआ, कितना बजट था, वो काम क्यों नहीं शुरू हुआ, एक इंच का काम क्यों नहीं हुआ, उसके बारे में टिप्पणी दें। और अभी पीछे सांसद महोदय ने यह भी घोषणा की थी कि जो मेरिटोरियस बच्चे हैं उनके संसदीय क्षेत्र के, उनको वो हवाई यात्रा कराएंगे। महीने बीत गए, सांसद महोदय जो हैं वो हमारे संसदीय क्षेत्र से झूठ तो बोलने में सफल हुए हुए हैं, अब तो उन्होंने बच्चों को भी नहीं छोड़ा है, बच्चों को भी उन्होंने गुमराह करना शुरू कर दिया कि आपको भी हवाई यात्रा करवाएंगे हम लोग। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि जो उनसे सवाल पूछा जा रहा है, तथ्य के आधार पर पूछा जा रहा है, सबूतों के आधार पर पूछा जा रहा है, उनके सामने है। देहरा यूनिवर्सिटी की बात उन्होंने की तो देहरा यूनिवर्सिटी में भी अब एक साल उनकी सरकार को हो गया, हमारी सरकार ने कोई अड़ंगा नहीं अड़ाया। तो ज़मीन वहाँ पर पड़ी हुई है, सैंक्शन हो चुका है सब कुछ, तो अभी तक शिलान्यास क्यों नहीं हो रहा है, बजट क्यों नहीं सैंक्शन हो रहा है, इसके बारे में सांसद जो हैं वो हमारे संसदीय क्षेत्र की जनता को है पुष्टि करें।